नमस्कार स्वागत है आपका जनसता में मैं हूँ उपेंद कुमार और लेकर आया हूँ आपके लिए इस वक्त की ताजा बड़ी खबरे गुजरात के मुख्यमंत्री विजे रुपाणी ने इस्तिपा दे दिया है उन्होंने कहा कि पार्टी में समय के साथ दाईत तो बदलते रहते हैं पार्टी में इस वभाविक प्रकिरिया है मुझे पांच साल के लिए मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी मिली ये बहुत बड़ी बात है रुपाणी ने कहा कि जेपी नटा का भी मार्ग दर्शन मेरे लिए अभूत पूर रहा अब मुझे जो भी जिम्मेदारी मिलेगी मैं उसका निर्वहन करूंगा उन्होंने कहा कि हम प्रदेश का चुनाव नरेंद्र मोधी की अगवाई में लड़ते हैं और 2022 का चुनाव भी उन्ही की अगवाई में लड़ा जाएगा बता दें रुपाणी ने 26 दिसंबर 2017 को दूसरी बार गुझरात के मुख्यवंत्री पत की शपत ली थी बिजेपी ने गुझरात में 182 सीटों में से 99 सीटे जीत कर बहुमत हांसिल किया था बिदान मंडल दल की बैठक में रुपाणी को विधायक दल का नेता और नेतिन पतेल को उपनेता चुना गया था बिते कुछ दिनों से गुझरात सरकार में नेतिल तो परिवर्तन की अटकले लग रही थी त्यंद्रिक रिमंती अमिश्या गुर्वारात करीबाट बज़े आचानक एंदाबाद पहुंचे थे उनके गुझरात आने का कोई तैस शेडूल नहीं था रुपाणी के इस्तिपरपा प्रक्टिदार नेता हार्दिक पटेल ने कहा कि कोरोना में अव्योस्ता और नकामी की वज़ा से लोगों में नराजगी थी ऐसे में भाजपा सीएम बदल कर लोगों को गुम्रा कर रही है उसने उत्रा खंड में भी यही किया उदर राश्पती रामनात कोविन ने शनिवार को संगम नगरी प्रयागराज में 640 करोन रुपे की परियोजनाओं का शिल्लागास किया इस दोरान उन्होंने नेशनल लौ इन वर सिटी इलाभाध हाई कोट के अधिवक्ता चेंबर की बिल्लिंग और मल्टी लेवल पार्किंग की अधार शेला भी रखी उन्होंने कहा कि नयापालिका में महिलाओं की संख्या बढ़ाने के लिए काम करना चाहिए इतिहास का जिक्र करते हुए महा महीमिन ने बताया कि 1925 में भारत की पहली महिला वकील का पंजीकरन इलाभाध हाई कोट में हुआ था राशपती ने हालही में नियापालिका में महिलाओं की भूमिका बढ़ेगी राशपती ने कहा कि सबको नयापालिका के प्रति बिश्वास जगाना होगा वहीं दिल्ली में लगातार हो रही बारिश ने लोगों को परेशानी में डाल दिया है बताया जा रहा है कि यहां 46 साल बाद इतनी बारिश हुई है मोती बाग आरके पूरम सही दक्षणी दिली के कई इलाकों में के सडकों पर पानी भर गया है और यहां से आने जाने वाले लोगों को मुसीवतों का सामना करना पड़ रहा है वहां दिली के इंद्रा गाधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट परिसर में भी बारिश का पानी भर गया है एयरपोर्ट परिसर के अलावा रन्यवे पर भी पानी भर गया है और पार्किंग शेत्र में खड़ी जहाजों के पहिये उसमें डूबे नजर आ रहे हैं एरपोर्ट अथॉर्टी ने बताया कि एक इंटरनेशनल और चार घरेलू फ्लाइट्स को जैपूर और आहमजाबाद एरपोर्ट डाइवर्ट कर दिया गया है। दिल्ली पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट के अधिकारियों का कहना है कि जिन इलाकों में पानी भरने की समस्य सामने आई है, वहां मशीनों के जरीए पानी निकाला जा रहा है। दिल्ली में एक तरफ बारिश में 18 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया तो दूसरी तरफ 46 साल में सबसे ज़्यादा बारिश का रिकॉर्ड भी बना लिया है। वहीं भारत में कोरोना मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। इस समय केरल में सबसे बुरा हाल है। केंद्री स्वास्त्य मंतराले के आंकड़ों के अनुसार भारत में बिते 24 घंटे में कोरोना के 33,376 नए के सामने आया है। इसके साथ ही देश में कोरोना संख्यमितों का कुल आंकड़ा बढ़कर 3,32, 30,8,330 पर पहुँच गया है। वहाई पिछले एक दिन में कोरोना से करीब 308 मरीजों की मौत हुई है जबकि कोरोना से कुल मरने वालों की संख्या बढ़कर 4,42,317 पर पहुँच गई है। इसके साथ ही देश में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर 3,91,516 पर पहुच गई है। उधर अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के CEO हामिद शिनवारी ने दुनिया के क्रिकेट बोर्डों और ICC से अनुरोद किया है कि हमें अलग थलग न करें और राजनीती को क्रिकेट से दूर रखते हुए हमारा साथ दें ताकि हम अफगानिस्तान में क्रिकेट का प्रिचार प्रसार जारी रख सकें। शिनवारी का ये बयान आउस्ट्रेलिया क्रिकेट नौमबर में अफगानिस्तान से होने वाले एकलोते टेस्ट कैंसिल किये जाने की चेताउनी के बाद आया है। नहीं खेला जाएगा। वहीं ECB के CEO हामित शिनवारी ने कहा कि हम क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया और पूरे क्रिकेट जगत से यही गुजारिश कर रहे हैं कि इस मुश्किल वक्त में हमारे लिए दरवाजे बंद ना करें। बलकि हमारे साथ चलें। हमें अलग थलग ना कर दे और देश के सांस्क्रितिक और धार्मिक वातावर्ण के लिए हमें धन्दी ना करें। अभी के लिए बस इतना ही बाकी देश, दुनिया, इंटर्टेन्मेंट और बिजनेस से जुड़े ख़बरों के लिए बने रहे हैं जनसक्ता के साथ।